नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, अब बिना शिक्षण योजना के और बिना TLM के पढ़ाना बहुत मुश्किल हो गया है। अगर आपके विद्यालय में कोई निरीक्षण के लिए आता है तो सबसे पहले आपकी शिक्षण योजना देखता है और फिर शिक्षण योजना से संबंधित TLM को देखते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ गणित के शिक्षकों के लिए कुछ शानदार TLM, और ये TLM बनाए हैं जनपद शाहजहाँपुर के यूपीएस लखनपुर पुआवा के शिक्षक कृष्ण कुमार चौधरी ने। बहुत ही शानदार TLM इन्होंने बनाए हैं और मुझे ये TLM इनके फेसबुक वाल से मिले हैं, वही मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। इन TLM की मदद से आप अपने गणित के TLM बना सकते हैं। कृष्ण कुमार चौधरी यूपीएस लखनपुर पुआवा के शिक्षक हैं और काफ़ी मेहनती शिक्षक हैं और ये गणित में विशेष रुझान है इनका और गणित में इन्होंने बहुत शानदार TLM बनाए हैं। तो देखिए ये कृष्ण कुमार हैं, देखिए इनका पहला TLM है इकाई दहाई। देखिए मशीन बनाई है इकाई दहाई की, इससे आप बच्चों को इकाई और दहाई का ज्ञान करा सकते हैं और इसी की मदद से आप अपना TLM को बना सकते हैं। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके साथ साथ दूसरा TLM है चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 होता है। इस तरह का TLM आप तैयार कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट TLM है कार्तिक तल। आप बच्चों को अगर कार्तिक तल समझाना चाहते हैं तो इस तरह का आप एक TLM तैयार कर लीजिए। कार्तिक तल को चार भागों में बांटा जाता है, प्रत्येक भाग चतुर्थांश कहलाते हैं। इस तरह से आप एक ग्राफ पेपर पर इसको चिपका के इस तरह से बना सकते हैं। नेक्स्ट TLM है टू डेज नंबर। देखिए शब्द लिखो, जोड़ो घटाओ से गुणा करो से भाग करो। पूर्ववर्ती अनुवर्ती क्रमागत संख्याएं, अगली तीन सम संख्याएं, अगली तीन विषम संख्याएं, एक दो तीन चार से विभाज्यता की जांच। इस तरह का आप प्रत्येक दिन का TLM भी बना सकते हैं बच्चों को समझाने के लिए। अगला TLM है आपका बच्चों को इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख तक की संख्याएं आप इस TLM की मदद से करा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट TLM है शेप। अगर बच्चों को आपको शेप सिखाना है तो किस तरह से सिखाएंगे, तो इस तरह का आप TLM तैयार कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट TLM है वृत्त की परिधि पर बना कोण केंद्र पर बने कोण का आधा होता है। तो किस तरह से TLM की मदद से इसको दर्शाएंगे, इस तरह का TLM आप तैयार कर सकते हैं। अगला TLM है संख्या पद्धति। आप संख्या पद्धति अगर बच्चों को बतानी है, प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं, पूर्ण संख्या किसे कहते हैं, पूर्णांक किसे कहते हैं, परिमेय संख्या किसे कहते हैं, वास्तविक संख्या किसे कहते हैं, तो इस तरह का TLM बना लीजिए जिस तरह का K.K. चौधरी जी ने बनाया है। उसके बाद नेक्स्ट है चलो हम जोड़ करें, five plus eight equal to कितना। तो इसमें ये पत्ती दी गई है, इस तरह से पत्ती खिसका के बच्चों को समझाया जा सकता है, बच्चे आप करके दिखाएंगे। उसके बाद पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय इस TLM की मदद से आप आसानी से बच्चों को समझा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट TLM है जो बार ग्राफ होता है वो बच्चों को किस तरह से समझाएँ TLM की मदद से। अगर आप बार ग्राफ पढ़ा रहे हैं तो इस तरह का TLM आपको ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद चक्र घुमाओ वर्ग बनाओ। देखिए चक्र घुमाओ और वर्ग बनाओ, ये भी काफ़ी शानदार TLM है। बच्चों को वर्ग संख्याओं के वर्ग सिखाने में कि एक का वर्ग क्या होता है, दो का वर्ग क्या होता है, तीन का वर्ग क्या होता है, इस तरह से आप चक्र घुमाकर बच्चों को समझा सकते हैं। नेक्स्ट TLM है, वृत्त से केंद्र पर जीवा गया डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। आगा है, अगला है हमारा वर्गमूल घड़ी। देख घड़ी तो आपने देखी होगी, ये हमारी वर्गमूल घड़ी है कि एक का वर्गमूल क्या, दो का तीन, चार, पाँच, इस तरह से आप बना सकते हैं वर्गमूल घड़ी। इसके साथ साथ आप इसका वर्ग का भी बना सकते हैं, जैसे एक का एक हो गया, दो का चार, इस तरह से। नेक्स्ट है आपका एक ही चाप से वृत्त की परिधि पर बने सभी कोण बराबर होते हैं, ये TLM बना सकते हैं। अगला है हमारा एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, यानी एक्सटीरियर एंगल का जो सम होता है बाकी के सम के बराबर होता है, किस तरह से TLM की मदद से हम इसको दिखा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा cube, cube house. Cube house इस तरह से बना के आप बच्चों को दिखा सकते हैं। एक क्यूब हाउस रख देंगे तो बच्चों की बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा कि इस तरह से एक का क्यूब क्या होता है, दो का क्या होता है, तीन का क्या होता है। नेक्स्ट TLM है आओ सीखे 105 से 500 तक की गिनती। देखिए कितना बढ़िया TLM इन्होंने बनाया है। 101 से 500 तक की गिनती इस TLM की मदद से आप आसानी से सीख सकते हैं। 101, 102, 103, 104 इस तरह से। उसके बाद 10 के बाद 11 आ जाएगा, 111, 112, 113, 113, तो इस तरह से आप TLM इसको तैयार कर सकते हैं। अगला TLM है अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है, इस TLM को आप बना सकते हैं। नेक्स्ट TLM है, देखिए नंबर फॉर्मेशन किस तरह से बच्चों को इकाई ढाई सैकड़ा के आधार पे संख्याओं को बारे में बता सकते हैं कि संख्याएँ किस तरह की होती हैं। उसके बाद है नेक्स्ट TLM आपका भिन्न, भिन्न के बारे में बच्चों को किस तरह से बताएँ, एक बटे दो, एक बटे दो किस तरह से समझाएँ, एक बटे चार किस तरह से समझाएँ, इस तरह से। नेक्स्ट TLM है, देखिए कोण के लिए बहुत शानदार TLM इन्होंने बनाया है। लकड़ी से कोण को छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, इस तरह से त्रिभुज के तीनों कोणों का 180 होता है, ये भी इससे सिखा सकते हैं। अगला प्रश्न है वृत्त चित्र, पाई चार्ट। पाई चार्ट बच्चों को किस तरह से हम सिखाएं, इसका एक TLM बनाया गया है। उसके बाद अर्धवृत्त की परिधि पर बना कोण 90 डिग्री का होता है। उसके बाद नेक्स्ट है अनुवर्ती और पूर्ववर्ती संख्या। इस TLM की मदद से आप अनुवर्ती और पूर्ववर्ती संख्याओं के बारे में बच्चों को ज्ञान करा सकते हैं कि पूर्ववर्ती में आपको संख्या में से एक घटाना होगा, अनुवर्ती में संख्या में एक जोड़ना होगा। उसके साथ साथ आप देखिए ये स्क्वायर टावर है, इससे आप स्क्वायर सीमा सिखा सकते हैं। उसके बाद सर्वांग क्षमता है, सर्वांग क्षमता बच्चों को किस तरह से सिखानी है, कितनी तरह की सर्वांग क्षमता होती है, ये सब अब TLM बनाएंगे तो ज़्यादा बच्चों को सिखाने में आसानी होगी। अगला है नंबर्स का, कि नंबर्स आप किस तरह सिखाएं बच्चों को एक से बीस तक की, उसके बाद नेक्स्ट TLM है आपका four x, two x, three x, यानी कितना गुना, एक का कितना गुना, दो का कितना गुना कितना होता है, ये आप सिखा सकते हैं। उसके बाद इसी तरह का एक TLM ये भी है, जेड यानी आपकी जो आपकी प्राकृतिक संख्याएँ हैं, परिमेय संख्या हैं, वो सब आप इससे सिखा सकते हैं। अगला समांतर और तिर्यक रेखा का TLM है। समांतर रेखा और तिर्यक रेखा के बारे में किस तरह से हम बता सकते हैं बच्चों को। नेक्स्ट TLM है भिन्नों द्वारा चित्र द्वारा, भिन्न को चित्र द्वारा किस तरह से बच्चों को समझाया जाए। उसके बाद नेक्स्ट है सीक्रेट सम, सीक्रेट सम का एक TLM है। उसके बाद कोण, कोण का TLM बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए कि कोण कैसे कैसे समझा सकते हैं बच्चों को। कोण, न्यून कोण, अधिक कोण, सरल कोण, संपूरक कोण, ये सब हम इस TLM की मदद से आसानी से समझा सकते हैं। नेक्स्ट TLM है हमारा टेबल्स। देखिए टेबल्स के लिए इन्होंने एक बोतल ली है और बोतल पे टेबल्स लिखी हैं, तो इससे आप टेबल्स बच्चों को आसानी से सिखा सकते हैं। बोतल को घुमाएंगे तो दूसरा नंबर आ जाएगा, फिर दूसरा टेबल आपका आ जाएगा। इसकी मदद से आप बना सकते हैं। इससे भी कुछ इनोवेटिव आइडिया आपके पास हो तो उसको भी आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए ये कैलेंडर का TLM बनाया है, कैलेंडर का TLM बहुत शानदार बनाया है इन्होंने। देखिए इसमें शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, टू डे, टू डे, टुमारो क्या था, आज क्या है, कल क्या था, वो सब आप बता सकते हैं। इसके साथ तारीख भी बता सकते हैं, मई जून, हर महीने का कैलेंडर इसमें दिया गया है एक ही TLM में पूरे साल का। ये तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इस तरह का TLM आप बना सकते हैं। नेक्स्ट है आपका, देखिए ये आपका किरण रेखा, रेखाखंड, सरल रेखा, ये समझाने के लिए एक TLM है। उसके बाद वृत्तखंड के कोणों के गुण, क्या-क्या गुण होते हैं वृत्तखंड के, वो सब इससे समझा सकते हैं। नेक्स्ट है आपका कंप्लीट एंगल के बारे में कि कंप्लीट एंगल कैसे होता है, न्यून कोण क्या होता है। उसके बाद पंद्रह एक्स, सोलह एक्स, सत्रह एक्स। उसके बाद आरंभिक गणित से संबंधित एक TLM बनाया गया है। पूर्ववर्ती पिछली संख्या एक घटाकर लाएं, अनुवर्ती है अगली संख्या एक जोड़कर पाएं, छोटी संख्या बड़ी संख्या तीर हमें बतलाए, छोटी की ही ओर हमेशा नोक तीर के आए, छोटा पहले बड़ा बाद में आरोही क्रम जानो, और बड़े के बाद में छोटा आरोही क्रम जानो। देखिए आरोही क्रम के बारे में इस TLM में बताया गया है। जब जो दो से कट जाती है होती सम संख्या, और नहीं कटती तो होती विषम संख्या। तो विषम संख्या और सम संख्या भी इसी TLM में बता दिया। एक संख्या अनेक स्थान जितना बाईं ओर अंक उतना ऊंचा स्थान, ये स्थान के बारे में बता दिया। मान के बारे में दस गुना बढ़ जाती बाईं अंक की सा, शाखा इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार। देखिए कितना अच्छा TLM इन्होंने बनाया है। उसके बाद मैथमेटिक्स सिंबल्स का TLM आप बना सकते हैं, कैसे सिंबल होते हैं, देयर फोर का साइन क्या होता है, बिकॉज का साइन क्या होता है, रेशियो का साइन क्या होता है, समानुपात का प्लस जोड़ माइनस घटा बराबर नहीं, तो इस तरह साइन आप बच्चों को बता सकते हैं, क्योंकि ये भी बहुत ही शानदार TLM है। इसके साथ साथ स्थानीय मान ज्ञात करने के लिए एक TLM बनाया गया है।
ये भी बहुत शानदार TLM है। और ये शायद TLM कुछ है, इसका बारे में मुझे नहीं पता चल पा रहा। और भिन्नों का क्रमण, ये भी TLM काफ़ी शानदार है। तो इस तरह के TLM आप गणित में तैयार कर सकते हैं। 10 से 20 TLM जरूर तैयार रखें, क्योंकि जो भी आएगा आपसे TLM के बारे में ज़रूर पूछेगा। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।